आग्रा सेंट्रल जेल में दस बंदियों को जम्मू कश्मीर से शिफ्ट किया गया है इन में दो पाकिस्तानी आतंकी और आठ कश्मीरी हैं सभी को हाई सिक्यरिटी बैरक में रखा गया है अब सेंट्रल जेल में कश्मीरी और पाकिस्तानी आतंकी मिला कर कुल 88 बंदी हो गया जम्मू कश्मीर में पिछले दुनों बड़ी टारगेट, किलिंग और आतंकी घटनाओं के बाद अब एतिहातन कई कदम उठाये जा रहे हैं इसके तहट जम्मू कश्मीर से सडक मार्ग से कड़ी सुरक्षा के बीच में अलग-अलग जेलों में बंद दो पाकिस्तानी आतंकी वा आठ कश्मीरी बंदियों को आगरा की सेंट्रल जेल में शिफ्ट किया गया डियाईजी जेल राधा कृष्ण मिश्रा ने बताया कि साथ कश्मीर सारवजनिक सुरक्षा धिनियम वा एक कश्मीरी पी ऐसे वा हत्या की केस में बंदी है इसके साथ दो आतंकी भी शिफ्ट किये गए है तेखे कुल दस लोग जम्म कश्मीर से यहां पर भेजे गए हैं जिसमें से आठ काश्मीरी हैं और दो पाकिस्तानी है आठ जो काश्मीरी है उसमें साथ पियसे के अंतरगत है और एक पियसे जिद तीन सो दो है दो पाकिस्तानी है जो दो पाकिस्तानी है उसमें से एक सियाल कोट के हैं और एक बवेरा के इस तरह से कुल दस हमको बंदी प्राप्त हुए है वहाँ जम्मूर प्रस्पास से अब लगभग 78 हम लोग होगे 78 के आसपास जिसमें सब है पियसे काश्मेरी और पियसे जो पाकिस्तानी जो है वो इस तरह से करके लगभग 78 है अब लोग